नमस्कार, वेब दुनिया न्यूज में आपका स्वागत है और नजर डालते हैं अब तक की खास खबरों पर। भोपाल में आयोजित हिंदी का 3 दिवसीय महाकुंभ संपन्न। झीलों की नगरी भोपाल में आयोजित 10वां विश्व हिंदी सम्मेलन शनिवार को अधिकृत रूप से संपन्न हुआ, लेकिन प्रदर्शनी को आम जनता के लिए खुला रखा गया है। 3 दिवसीय हिंदी के इस महाकुंभ में 39 देशों के हिंदी प्रेमियों और विद्वानों ने शिरकत की। इस दौरान आयोजित विभिन्न सत्रों में विदेश नीति में हिंदी, प्रशासन में हिंदी, हिंदी पत्रकारिता और जनसंचार माध्यमों में भाषा की शुद्धता, विदेशों में हिंदी शिक्षा आदि महत्वपूर्ण विषयों पर चर्चा की गई। विदेश मंत्रालय के इस आयोजन में विदेश राज्य मंत्री जनरल वीके सिंह तीनों दिन नजर आए। स्थानीय लोगों के साथ ही देश विदेश के प्रतिभागी सम्मेलन को लेकर काफी उत्साहित नजर आए। सम्मेलन की सबसे अहम बात ये रही कि सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में हिंदी को बढ़ावा दे रही वेब दुनिया, माइक्रोसॉफ्ट, सीडेक, गूगल जैसी बड़ी कंपनियों को प्रदर्शनी में शामिल होने के लिए पहली बार मौका दिया गया। लोगों की रुचि को देखते हुए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के आग्रह पर इस प्रदर्शनी को 13 और 14 सितंबर तक बढ़ा दिया गया है। प्रदर्शनी आम जनता के लिए सुबह 10 से शाम 6 बजे तक खुली रहेगी। मक्का के ग्रैंड मस्जिद पर विशाल क्रेन गिरने से 107 लोगों की मौत। मक्का की प्रख्यात ग्रैंड मस्जिद पर एक विशाल क्रेन के गिर जाने से कम से कम 107 लोगों की मौत हो गई और 238 घायल हो गए। मृतकों में 2 भारतीय भी शामिल हैं। सऊदी अधिकारियों ने बताया कि खराब मौसम के बीच यह हादसा हुआ। बताया गया है कि घटना के वक्त वहां तेज बारिश हो रही थी। मक्का में हवा काफी तेज थी और मस्जिद में बड़ी तादाद में लोग मौजूद थे। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता विकास स्वरूप ने बताया कि हमें खबर मिली है कि इस हादसे में 2 भारतीयों की मौत हो गई और 15 भारतीय घायल हुए हैं, जिनका विभिन्न अस्पतालों में इलाज चल रहा है। इनमें 11 भारतीय भारतीय हज समिति के और 4 निजी टूर ऑपरेटरों से हैं।
मक्का में दुर्घटना घटी थी, उसमें ताज़ा जानकारी के अनुसार 15 भारतीय हाजी घायल हुए हैं और दुर्भाग्यवश 2 भारतीय हाजी जो कि केरला से थे, उनकी मृत्यु हो गई है। जद्दा में हमारे कौंसल जनरल और अन्य अधिकारी घायल भारतीय नागरिकों के साथ निरंतर संपर्क बनाए हुए हैं। मक्का में जितने भी मुख्य अस्पताल हैं, उन सब में भारतीय डॉक्टर और नर्स मौजूद हैं। वे भी घायलों की देखरेख में जुटे हुए हैं। हमारे कौंसलेट ने एक हेल्पलाइन खोल दी है, जिसके नंबर विदेश मंत्रालय की वेबसाइट पर उपलब्ध हैं। हज यात्रा निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार चल रही है। इसमें इस हादसे की वजह से कोई रुकावट नहीं आएगी। काबा की परिक्रमा भी पुनः आरंभ हो चुकी है।
मध्यप्रदेश के Petlawad में विस्फोट। मध्यप्रदेश के झाबुआ जिला के Petlawad में शनिवार सुबह एक मकान में तेज विस्फोट ने इसके बाजू में स्थित एक रेस्टोरेंट को भी अपनी चपेट में ले लिया। मौत का आंकड़ा बढ़ने की आशंका है। घायलों को Petlawad, झाबुआ और गुजरात के दाहोद के अस्पतालों में भेजा गया है। कुछ लोगों को इंदौर और रतलाम भी ले जाया गया। Petlawad के एक मकान में सुबह 8 बजे के करीब ये विस्फोट की घटना हुई। सूत्रों ने प्रारंभिक पड़ताल के बाद बताया कि मकान में अवैध रूप से विस्फोटक सामग्री डेटोनेटर के रूप में रखी हुई थी। किसी वजह से इसमें विस्फोट हुआ और इस धमाके ने बाजू में स्थित रेस्टोरेंट को भी अपनी चपेट में लिया। रेस्टोरेंट में रखे गैस सिलेंडरों के फटने से विस्फोट ने आसपास के क्षेत्र को भी अपनी चपेट में ले लिया। रेस्टोरेंट में दर्जनों लोग सुबह चाय नाश्ते के लिए आए हुए थे। विस्फोट के प्रमुख कारणों की जांच की जा रही है। और खबरों के लिए देखते रहिए webdunia.com।